वेल्कम है आज के हमारा आर्सीव घर से सीएस के जो टीम रहेगा उस टीम के बारे में हम आपको साथ बात करेंगे इस मैच का जो ड्रीम 11 टीम होगा वो क्या हो सकता है इसका फूल प्रेडिक्शन और फूल एनलाइस अभी हम आपको देंगे इस से पहले आपको तो प्रूफ ज़रूर चाहिए तो आज हम आपको प्रूफ भी देंगे कि कैसे हमारा टीम ड्रीम 11 टीम पर प्रवेश करता है तो चलिए बिना वक्त का बाई प्रूफ पर जाते हैं हम आप देखिए कॉम्टिरेट पर हम जाते हैं या पर सा केके और आर्सीव ते बीच जो मैच हुआ थ आप देखिए आप देख सकते कि या पार जो हाइस्ट स्कोर था वो था 460.5 और हमारा जो स्कोर था वो था 432.75 तो हमारा जो टीम था वो था यह या पर हमने एक गलती की थी कि हम या पर से ख्रिसलीन को खिलाए थे और यूबेंदरो चाहल और पीजूस चावला को खिलाए थे इन सभी को अगर हम नहीं लेते, साइनी और गार्ने इन दोनों को अगर हम लेते और यहाँ पर से खिसलिन के बगएर रॉबी उथा पकवा हम अगर लेते तो हमारा स्कोर और भी ज्यादा होता हम वहाँ पर पाच लाग भी इंकम गड़ सकते थे क्योंकि मैं यहाँ पर आपको लाइब प्रूब भी दिखा रहा हूँ कि कैसे हमारा टीम ड्रीम 11 टीम पर प्रवेश किया था और यहापर से हमने जो captain select किया था कोहली को वो एकदम कोहली captain थे और vice captain पर भी रासली थे मैं आपको अभी प्रूप दिखाता हूँ कि हमारा यह captain vice captain selection भी कितना सही था अभी हम जाते हैं यहापर से जिसने second rank किया था उनका team अभी आपको दिखा रहे हैं वह आप अब देख सकते हैं कि यहापर से जो captain थे वो भी थे कोहली और vice captain भी थे रासल तो यहापर से तो आप समझ गई होंगे कि हमारा team कितना genuine team था और कितने अच्छे से हमने आपको team दिखाया थे तो चलिए बिना वक्त कवाए आज का वीडियो पर हम आप ही आते हैं हमारा तो proof होई गया कि हमारा team कितना अच्छा केलता है तो यह जो match होगा और सॉरी हाँ आर्सीवी वर्जा सी एस के बीच इस match से पहले हम आपको एक app सर्जिस्ट करेंगे अच्छे खासा इंकम कर सकता है और वह भी फ्री में बिल्कुल फ्री में चलिए उस app को अभी हम देखते हैं उस app का जो नाम है अब यह आपर से देख सकते हैं कि उसका नाम है हाला अपले इस app का जो description है मतलब इस app का जो link है वह आभी हम description box पर देदेंगे और वह पर आप देख सकते हैं कि description box पर एक code है उस code को apply करने से अब पहले ही 50 रुपए free में बिल्कुल moved में पा जाएंगे और moved का चीज कौन छोड़ता है तो अभी उसको redeem की कर लीजिए और फिर अभी हम आपको इस app के बढ़े में बताएंगे अब देखते रहे हैं यह जस्ट एक मिनिट का वक्त है वह पर अब बहुत ध्यान से देखिए कि हम क्या क्या आपको दिखा रहे हैं अब यह पर देख सकते हैं कि जीम लेट के तरह ही आपको इंट्रीफीस देखे यह पर पे आउट इतना साड़ा ज्यादा पैसा की इंकम कर सकते हैं और यह पर जो अच्छे चीज है कि यह पर आप 10 रूपाई के भी आप इंट्रीफीस देखे प्रोवेश कर सकते हैं इस आइटेम पर और इससे पहले मैं आपको एक चीज और दिखाऊंगा कि इसका जो डिल्चस चीज है वो है इंट्रीफी पर जाके भी पे आउट पा सकत है यह पर आप मल्टी टीम सिलेट कर सकते हैं फ्री में मल्टी टीम अप सिलेट कर सकते हैं तो आप अगर छे टीम भी सिलेट करते हैं तो एक ना एक टीम तो अच्छा खिले गा ही उसका बहुत ही चांसा है यह पर से एक रैंक पे जाने का मैंने सोच लिया कि आप एक पे न कम कर सकते हैं और इस 100 को अब रीडिम कर सकते हैं तो यह तो बहुत ही अच्छे चीज़ है और इस एप का जो लिंक है और जो रिफाराल कोड है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा सो अभी जाईए और इस एप को डाउनलोड कर लीजिए और रिफाराल जो मैच होने वाला है RCB और सीरस के के वी जिस मैच में हम अभी आते हैं आज मैं वीडियो जादा लेंदी नहीं करूंगा थोड़ी देन में आज का वीडियो खतम हो जाएगा जितना तरह आपको दिखाएंगे और एनलाइसिस करेंगे और धियान से दिखिए यह परसे आप धोनी को ले सकते हैं और पार्थी पेडल को ले सकते हैं पर आज के मैच में धोनी बैटिंग लाइनप पे बहुत ही नीचे हैं अभी आप धोनी को मत लीजिए आप पार्थी पेडल को लीजिए क्यूंकि पार्थी पेडल आज का लाइनेप में भी ओपेनर सी है तो ओपेनिंग में पार्थी पेडल अच्छे खेल लेते हैं और बैटिंग का ओप्षन मिलता है उनको तो अभी आप धोनी के अलावा पार्थी पैटल को सिलेट कीजिए मैं भी यह पर पार्थी पैटल को सिलेट करता हूँ फिर हम आते हैं बैट्समैन पर कोहली बहुत अच्छे फॉर्म पर हैं आपने तो देखा है पिछले मैच भी उनको हम केप्टन किये थे और बहुत अच्छे ओलों ने खेले थे So Co衣igo हम अभी select कर लेते हैं फिर आते है डेविलियर्स पर पहली के मैच के तरह इस मैच पे भी नहीं खिल रहा है तो उनको select मत कीजिए सुरेस्टाइना को भी अभी है अभी सिलेड मत कीजिए क्योंकि सुरेस्टाइना उत्षे पार्म पे नहीं है इस IPL पे फिर हम आते हैं शेन वाट्सन पर शेन वाट्सन बहुत ही अच्छे से बल्लेवाजी नहीं कर पाए पर यह जो मैच होगा यह CSK के अंदर मैच होगा सो यहां पर शेन वार्ट सन का बल्लेवाजी बहुत ही तग्रा रहेगा अभी अब से नोट सन को भी एड कर लीजिए मैं भी आपर से एड कर लेता हूं फिर आते डुबलेसिस को कुछ भी सोचे समझे बिना आप यहां पर से डुबलेसिस को एड कर लीजिए उनका जो पॉइंट्स इतना अचा है तो उनको तो एड करना पड़ेगा ही हम वियापर से एड कर लेते हैं दुबलेसिस को फिर आते हैं कि इदार जादुब जादुब बहुत अच्छे फॉर्म पे हैं बहुत अच्छे बैर बल्लेवाजी कर रहा है तो जादुब को भी आप यहां अच्छे फर्म पे नहीं है इंदोनों में से किसी को भी आप मत लीजिए फिर आम आते हैं और लाउंडर पर डूएन ब्रैभो इस मैंच पे खेलेंगे और बहुत अच्छे खेल रहा है और लाउंडर पर तो इनको तो एड करना पड़ेगा है मैं भी आपर से इनको एड कर कर सकते हैं कि कि वह इतने अच्छे फाम पे है में अब दिखा रही है अभी आप देख लीजे कि उनका जो realistic 친र है Ūे हम Market कुर्स पर डारेज फिरों है फिरा ते अधा में नियुए ज्याइन पहुत अच्य पर है आपट चाहे तो जाधा लतब लिया था पर इस मैंस अगर आप चाहे तो ही जादेजा को लीजिए क्योंकि मैं अभी जादेजा को नहीं नूँगा फिर आते हैं मिचल सैंटनर और स्टॉनिस स्टॉनिस काल के मैच पे बहुत अच्छे खेलेते पर सैंटनर उतने अच्छे फॉर्म पे नहीं है इन दोनों को अभी छोड़ दीजिए अगर आपको लेना पड़ेगा तो जादेजा और स्टॉनिस इन दोनों के बीच किसी एक को लेना पड़ेगा को अभी सिलेट करूंगा चाहार बहुत अच्छे फॉर्म पे हैं शरदूल ठाकुर भी अच्छे फॉर्म पे हैं इन दोनों को तो आप ले सकते हैं फिर आते हैं डेल स्टेन डेल स्टेन भी बहुत अच्छे फॉर्म पे हैं इनको भी अब ले सकते हैं मैं यहापर से चाहार क तो इन दोनों को तो अभी बद दीजिए चलिए टीम प्रिव्यू मैं अभी आपको दिखा देता हूँ कि यह हमारा जो टीम प्रिव्यू है यह है फिर हम आते हैं कैप्टेन और वाइस काप्टेन सेलेक्शन पर यह बहुत धियान से आप देख लिजिए कि कि किसको हम तो वाइस कैप्टेन और एक मैट्समान को सेलेक्ट करने के वगएर और और बुलर्स को सेलेक्ट कीजिए और अगर आप एक और और बुलर्स को कैप्टेन सेलेक्ट करते हैं तो वाइस कैप्टेन अभी आप एक मैट्समान को सेलेक्ट कीजिए मैं भी वही करूँगा यह आज का भी Captain जो है वो फिरट कोली को select करोगा और जो फाइस Captain है वो मोयनाली को select करोगा क्यूंकि यह दोनों बहुत ही अच्छे form पे हैं पिछले match में भी बहुत ही अच्छे खेले थे मैं भी इन दोनों को select कर लेता हूँ चलिए और एक चीज आप देख लीजिए अगर आप चाहे तो वाट्शन को Captain सिलक्ट मत कीजिए केदार जादोब को Captain मत लीजिए क्यूंकि केदार जादोब उतना अच्छे form पे नहीं है डूपलेस चीज अच्छे form पे है, डूपलेस इसको ले सकते है मैं एक खुलासा आपके सामने करतेता हूँ आप शेन वाट्शन को मत लीजिए Captain पे केदार जादोब को भी मत लीजिए दुपले सिस को ले सकता है, कोहली को ले सकता है, कैप्टेन पर आप मोयनाली को ले सकता है, ब्रैवो को मत लीजिए और फिर कैप्टेन पर ताहिर को भी ले सकता है, भाइस कैप्टेन पर अगर आप लेना चाता है तो डेल स्टेन को लीजिए युवेंद्रो चाहल को लीजिए और चाहार इन चारों को चाहार बोलारी बहुत अच्छे फर्म पे हैं चाहल उतना अच्छे फर्म पे नहीं है पर चाहल अगर चाहल का दिन रहा तो चाहल बहुत ही अच्छे खेलेगा तो मैं यापर चाहिल को तो पकड़ लेता ही हूँ पर आज के लिए मैं बोलता हूँ कि आप चाहिल को कैप्टेन और वाइस कैप्टेन दोनों में से किसी को भी नहीं कीजिए आप अगर कैप्टेन सिलिट करना चाहता है तो यापर से स्लिट करने के बाद जो हमारा टीम रहेगा उस बारे में आप आते हैं इससे पहले आप चाले कि यह जो टीम हैं इनी इन का एक स्कृण्श लेने चाहते हैं तो मैं अभी आपको बोलूँगा कि आप एक स्कीनशॉट ले लिए मोई नाली यह हमारा पार्फेक्ट टीम कॉम्बिनेशन हो चुका है यह पार्फेक्ट टीम कॉम्बिनेशन मैं आपको दिखा ड़या हूं यह टीम अच्छा खेलेगा है क्योंकि analysis में यह stream को हमने सबसे उपर रखा है और मैंने तो proof दिखाई दिया है कि हमारा team कितना अच्छा खिलता है अगर आपको अभी हमारे proof से पड़ेशने नहीं है तो आप हमारे channel को subscribe कर सकता है और बेलाइक को भी दवा सकता है क्योंकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक ही जाना चाहिए तो अभी अगर आप चाहे तो इस वीडियो को like कर सकता है अगर आपको यह वीडियो पसंद नहीं है तो मैं या भी आपको बोल रहा हूँ कि आप dislike भी कर सकता है कोई भी परेशानी के बात नहीं है अब dislike कर सकता है अगर आपको यह वीडियो पसंद नहीं आया और अगर पसंद क्यों नहीं आया उसका जो reason है वह आप comment box पर obviously लिखें इससे मेरा फैसला होगा कि कितने आच्छा मैं वीडियो बना रहूँ और अच्छा उतने आच्छा प नहीं आज के लिए यह टीम ही आपर पास रहेगा सो बाई